तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों ग्राम पंचयत मड़वा के समसान घाट के मद धुआ पास होने के लिए डाली गई छट का छपपर छटी ग्रस्थ होकर मोल छट के उपर गिर गिर गया जो कभी भी नीचे गिर सकता है जिसमें भारी जनहानी हो सकती है ग्राम मड़वा का उक्त छटी ग्रस्थ समसान घाट का निर्माल 2014 में जिला पंचयत दौरा कराया गया था ग्रामीडों ने बताया उक्त समसान घाट का उक्त छट पर छटी ग्रस्थ होकर मोल छट पर एक वर्स पूर गिर कर फस गया था जो कभी भी दा संसकार के दौरान लोगों के उपर गिर सकता है जिसमें भारी जनहानी हो सकती है ग्रामीडों ने प्रधान पर आरोब लगाते हुए बताया कि प्रधान का उक्त सम्मन्द में सोचना भी दी गई एवं प्रधान ने भी कई बार संसकारों में शामिल होने के दौरान उक्त समस्या को देखा है लेकिन ब्रधान द्वारा उक्त अधिकंबीर समस्य कर निस्तान नहीं किया गया ग्रामीडों ने सम्मदित अरिकारियों से सेग्र उक्त चादीगरस छपर को हटवा कर न्याय छपर बनवाने की मांग की है लेकिन ठेकेदार मजबूद था इसलिए वो काम नहीं को पाया तुझे इस्तिति यहां की जजजर हो गई है कभी भी बड़ी घटना हो सकती है इसके लिए कोई शिकायत करने के लिए नहीं आता है उलिए तो आप लोगों ने किसी कुछ कहा एक बाह्न कोस्ता हो सकता है फे जलाने के लिए आते हैं हो सकता है गया आगे का आपको बता हे है यह वाब यह कब तूड़ गया फार कर लाग एक साल हो गई कि टूटे हुए इसको और कोई आपके आप यहां पर बन गया थे हैं पर साहिए लोग गाउं की जलाती इही पर आते हैं जी मान्वा में यह संसंगहट आपका बना है इस तरह की हालत थे क्या हालत है यहां पर अब कोई बिवस्ता नहीं है सही क्रकास से और जो है यह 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 बिसुर राय थे, उनकी इजरा पंचाय सभी से, तो उसका टूट गया है, कभी भी यहां पर गाजियाबाद देसा हास्ता होने की सब महुना है, अभी बता रहे को टूट गया था इसके प्रले जी अभी जी और, ये कित्नी दिन पहले चूट तूटा है, इसका च्छत लगभ है, यहां कोई मरमत रामत कराने के लिए कहीं कुछ काहा गया हो, नहीं कोई भी नहीं आज है, नहीं मरमत हो इसकी, नहीं कोई बार गाव सहाँ आजे हुगा था प्रिस्ता हो, कि इसको निकलवादो, वटीन काउपवासे अड़वादो ताकि धूबा बाहर निकला, और इसके कोई हास्ता हो सकता है, बड़ा, जरी हो सकता है, जरी हो सकता है, यह नहीं हो सकता है, इंडिर पाइम नियोज से समवाद दाता नरेन कुमार की रिपोर्ट झाल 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 झाल